नमस्कार प्यारे साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel TopperGalaxy पर। तो आज के इस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे 12th Hindi के 10 काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक, जो कि आपका वन शॉट ये वीडियो होगा और आपको 10 टॉपिक जो बताने वाला हूं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हम लोग आज जो शुरुआत करेंगे वो एक ऐसे टॉपिक से करने वाले हैं जो बोर्ड एग्जाम में आपका ये पहली बार नया पैटर्न में जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, और इसके बारे में लगभग बहुत ही कम चर्चा होती है। तो आज के इस वीडियो में आपको यहाँ पर इसको भी मैं करा देता हूं, ठीक है। सबसे पहले जो कि आपको पहले जो पैटर्न होता था उसमें संधि विच्छेद पूछा जाता था, लेकिन अब आपका यहाँ पर इसी में जो पांच नंबर का जुड़ा है अपठित gadyansh. तो चलिए इसको मैं बता देता हूं कि आखिरकार हमें इसको सॉल्व कैसे करना होता है, कितने शब्दों में इसके आंसर देने होते हैं जिससे कि हमें पूरे नंबर मिले, ठीक है। पांच नंबर देखिए कम नहीं होते, आपको भी पता है और हमें भी पता है। तो चलिए इसको हम लोग क्लियर करते हैं। सबसे पहले देखिए मेरे सामने दिया गया है यहाँ पर एक, एक gadyansh, ठीक है, जो कि अपठित है, कहीं से भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर देखिए इसको पढ़ते हैं पहले कि क्या दिया गया है यहाँ पर इसमें। तो इसमें दिया गया है कि आज से लगभग 600 साल पूर्व संत कबीर ने सांप्रदायिकता को की जिस समस्या की ओर ध्यान दिलाया था वह आज भी प्रसुप्त ज्वालामुखी की भांति भयंकर बनकर देश में देश के वातावरण को विशुद्ध करती है। देश का यह दुर्भाग्य है कि यहाँ जाति, धर्म, भाषागत ईर्ष्या, द्वेष और बैर विरोध की भावना असमय एवं समय, यानी कि कभी-कभी अचानक से भयंकर ज्वालामुखी के रूप में भड़क उठती है, ठीक है। 10-20 हताहत होते हैं, मतलब घायल हो जाते हैं अचानक, ठीक है। लाखों करोड़ों की संपत्ति नष्ट हो जाती है, भय, त्रास और अशांति का प्रकोप होता है, विकास की गति अवरुद्ध हो जाती है। कबीर हिंदू मुसलमानों में जाति जाति में शारीरिक दृष्टि से कोई भेद नहीं मानते और भेद केवल विचारों और भावों का होता है, ठीक है ना, या भावों का है। तो देखिए इस प्रकार से आपके सामने ये एक अपठित gadyansh है। अब इसको देखिए, आपको पता है पांच नंबर का आपको आंसर लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, क्वेश्चन कैसे आएंगे। देखिए यहां पर आपके सामने एक क्वेश्चन हमेशा जो है अपठित gadyansh में आता है, जो कि भैया होता है कि इस प्रस्तुत gadyansh का शीर्षक क्या है। अब आप सोचेंगे कि इस ये तो हमने पढ़ा नहीं है कहीं पर भी, अब इसका शीर्षक आखिरकार होगा क्या, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन don't worry, यहां पर आपको इस जो है पूरे पैसेज को पढ़कर जो चीज सबसे ज्यादा बार रिपीट होती है या जिसके बारे में बताया गया वही आपका इसका शीर्षक हो जाता है। जैसे अगर हम इस पूरे पैसेज की बात करें तो यहाँ पर आपका क्या रहा है, कुल मिलाकर यहाँ पर सांप्रदायिकता, यानी कि कुल मिलाकर समाज में जो हो रही एक प्रकार की बेकार की स्थिति है, ठीक है, सांप्रदायिकता, उसी के बारे में बताया गया। लोग एक दूसरे से धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर एक दूसरे से ईर्ष्या करते हैं, विरोध करते हैं एक दूसरे का, ठीक है ना। तो वो आपका क्या है, सांप्रदायिकता है। तो मतलब हम यहाँ पर कह सकते हैं कि प्रस्तुत gadyansh जो हमारा है, ये दिया गया gadyansh, इसका शीर्षक क्या हो जाएगा, तो इसका शीर्षक हो जाएगा आपका सांप्रदायिकता, है ना। और ज्वालामुखी तो आप जानते हैं, ये एक ऐसा वर्ड है जो कि मतलब ज्वालामुखी काफ़ी तेजी से क्या होता है, कहीं कहीं पर ये फटता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर यही चीज़ बताया गया कि प्रस्तुत gadyansh का शीर्षक सांप्रदायिकता है और एक यह प्रसुप्त ज्वालामुखी, प्रसुप्त मतलब अचानक से वो जो है ज्वालामुखी निकलता है, ठीक है। और ज्वालामुखी में आप जानते हैं लावा निकलता है, ठीक है ना, गर्म पदार्थ। तो इस प्रकार से इसका आप लोग आंसर दे देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इससे देखिए कैसे बनता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि क्या कारण है कि कबीर 600 साल बाद भी प्रासंगिक लगते हैं। तो चलिए बताइए, यहाँ पर अगर इसको आप पढ़ के कुछ समझ पा रहे हैं तो बताइए कि कबीर दास जी ऐसा क्यों लगता है कि 600 साल पूर्व बाद भी, आज मतलब 600 साल के बाद भी वो प्रासंगिक लगते हैं। तो इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पर बताया गया शुरू की लाइन में कि आज से लगभग 600 साल पूर्व संत कबीर ने सांप्रदायिकता की जिस समस्या की ओर ध्यान दिलाया था वह आज भी प्रसुप्त ज्वालामुखी की भांति भयंकर बनकर देश के वातावरण को, वर्ण को विशुद्ध करता। अब पूरा तो आप इसमें उतारेंगे नहीं, ये चीज़ ध्यान रहे। काफ़ी सारे बच्चों के माइंड में यही चीज़ चल रही है कि भैया इसको हम लोग पूरा उतार के चले आएंगे, हमें समझ में नहीं आएगा तो नंबर मिल जाएंगे। देखिए नंबर आपको मिल भी सकते हैं, नहीं भी मिल सकते, क्योंकि देखिए हिंदी है, इंग्लिश में होता तो आपने मान लीजिए थोड़ा बहुत प्रयास किया तो आपको दे दिया जाता है, लेकिन एग्जामिनर सोचे कि बच्चे का हिंदी जैसा सब्जेक्ट अगर ऐसा है तो फिर वो नंबर नहीं दे सकता। इसके लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। क्या इसको पढ़कर आपके माइंड में क्या एक निष्कर्ष निकल रहा है, वो चीज़ आपको बताना है। तो आप यहां पर देखिए लिखेंगे कि 600 साल बाद भी कबीर के प्रासंगिक लगने का कारण यह है कि सांप्रदायिकता की जिस समस्या से उन्होंने 600 साल पहले ही समाज में ध्यान खींचा था, जिससे कि उन्होंने कुल मिलाकर प्रयास किया था कि इसको जो ये समस्या है इसको दूर किया जा सकते हैं, समझ रहे हैं ना। तो ये आपका इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन इससे देखिए क्या बन सकता है, मतलब क्वेश्चन वो कहीं से भी पूछ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर है कि किस समस्या को ज्वालामुखी कहा गया है। तो भैया किस समस्या को कहा गया ज्वालामुखी, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो कहा गया कि वह आज भी प्रसुप्त ज्वालामुखी की भांति जो है समाज में फैलता है, जो कि है एक सांप्रदायिकता। और सांप्रदायिकता के अंदर क्या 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 आता है, तो भाषागत ईर्ष्या, द्वेष और विरोध, ये सभी भावना जो है आ जाती है, जो असमय कभी भी किसी भी समय ये भड़क सकती है, ठीक है ना। समाज में ऐसा होता रहता, आप देखते होंगे अपने आसपास। तो यहाँ पर इसका हो जाएगा कि जाति, धर्म, भाषागत ईर्ष्या, द्वेष और बैर आदि के कारण होने वाले दंगों तथा लड़ाई झगड़ों को ज्वालामुखी कहा जाता है, जो कि मतलब कभी भी फट सकता है। और हमारे समाज में ए, समाज की जो एकता है उसको वो तार तार कर देता है, मतलब पूरी तरह से नष्ट कर देती है, ठीक है ना, ये जो सांप्रदायिकता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि समाज में ज्वालामुखी भड़कने के क्या दुष्परिणाम होते हैं। तो क्या दुष्परिणाम होते हैं आप इसमें देखिए, तो यहाँ पर एक तो पहली बात इसी में मिल जाएगा आंसर, समाज में अनेक लोग असमय मारे जाते हैं। अब देखिए कहीं पर भी अगर दंगा होगा, कोई भी आ, कुछ भी चीज़ होती है, तो उसमें अब ये तो कोई देखेगा नहीं कि ये भैया हिंदू है कि ये मुस्लिम है कि ये गरीब है कि ये अमीर है, वहाँ पर कुछ भी नहीं देखा जाता। फिर फिर मतलब कोई भी जो है सामने आएगा वो मारा जाएगा, है ना, तो ये होता है। दूसरा, लाखों करोड़ों की संपत्ति नष्ट हो जाती है। अब वहाँ पर संपत्ति को भी तो कोई कोई थोड़ी ना देखेगा कि ये कितने पैसे का आता है क्या आता है, वो सिर्फ नष्ट करते हैं लोग, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पर है विकास की जो गति है वो रुक जाती है, क्योंकि अगर भाई साहब सरकार जो है वो फिर दंगों को निपटाने में लग जाएगी तो फिर विकास की तरफ उसका रुख ही नहीं जाएगा। तो ये क्या चीज़ है कि विकास की गति रुक जाती है। तो इस प्रकार से भैया यहाँ पर आपको अपठित gadyansh को सॉल्व करना है और ये क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, ठीक है ना, ऐसे ही। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं अगला टॉपिक हमारा यहाँ आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं व्याकरण से, ठीक है। देखिए ग्रामर में आपको पता है इस प्रकार के टॉपिक आते हैं, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनेकार्थी शब्द, वाक्य, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ये सब क्वेश्चन आते हैं ना। तो आज हम लोग इनको भी बात करेंगे। बाकी के आप लोग यहाँ पर निबंध लेखन, जो भी आपके आवेदन पत्र, ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चन, संस्कृत के, कहानी, ये सब कुछ हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए पहले बात करते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द की। इसमें देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो इंग्लिश में आपका पूछा जाता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। तो पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, कहा गया है कि जो ईश्वर में विश्वास करता हो। अब जितने क्वेश्चन आपको करा रहा हूं ये आपके लिए हिंदी में एकदम रामबाण साबित होंगे, मतलब अगर आप इनको पढ़ के चले जाते हैं तो फिर इनसे आपका हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है। लेकिन जितने बताए जाएंगे उतना तैयार जरूर कर लेना है। तो चलिए ईश्वर में जो विश्वास करता है उसको क्या बोलते हैं, आस्तिक बोलते हैं, ठीक है ना, आस्तिक। नेक्स्ट यहाँ पर है जो पढ़ना लिखना जानता हो उसको बोलते हैं साक्षर। क्या बोलते हैं, साक्षर। पिता की हत्या करने वाला उसको बोलेंगे पितृहंता, ठीक है। जिसे कहा ना जा सके बोलते हैं अकथनीय। क्या बोलते हैं, अकथनीय। सत्य आचरण करने वाला सदाचारी होता है। जो कभी जन्म नहीं लेता उसको अजन्मा बोलते हैं। किए गए उपकार को ना मानने वाला क्या होता है, कृतघ्न होता है, ठीक है ना। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु होता है। वह पुरुष जिसकी पत्नी मर गई हो विधुर बोलते हैं उसको, ठीक है ना। जो सब कुछ जानता हो उसको बोलते हैं सर्वज्ञ, मतलब सब कुछ जानता है, ठीक है ना, सर्वज्ञ। इसके बाद यहाँ पर है जिसके आने की कोई तिथि ना हो तो उसको क्या बोलेंगे, अतिथि, मतलब कभी भी आ जाए, ठीक है ना, अतिथि होता है।
इसके बाद आता है आपका अनेकार्थी शब्द। देखिए अनेकार्थी शब्द अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, इसमें थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पर जैसे आपके सामने है एक वर्ड अंबर, अंबर के यहाँ पर दो अर्थ हैं, देखिए और भी होते हैं लेकिन हमें यहाँ पर एक से दो ही बताने होते हैं, दो अर्थ आपको वहाँ पर लिखने होते हैं, ठीक है ना, कॉपी पर। तो जैसे आपके सामने इसमें है वस्त्र और आकाश, ठीक है ना, अंबर के दो अर्थ हो गए, वस्त्र और आकाश। नेक्स्ट यहाँ पर है अली, अली मतलब होता है भंवरा, सखी या बिच्छू, इनमें से आप कोई दो याद कर लीजिए। अगला है कनक, कनक का मतलब होता है सोना या धतूरा, ठीक है ना। इसके बाद है कर्ण, कर्ण का हो जाता है कान या कर्ण, आप जानते हैं एक नाम है कुंती पुत्र का, ठीक है ना, जो कि आप लोग इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, दुर्योधन के मित्र भी थे, ठीक है ना, तो इनको आप इस प्रकार से याद कर लीजिएगा। द्विज हो गया, यहाँ पर हो गया द्विज का पक्षी, दांत, ब्राह्मण, ठीक है, इस प्रकार से। अगला देखिए यहाँ पर है नंबर सिक्स नग, नग का हो जाएगा आपका यहाँ पर पर्वत, वृक्ष या नगीना, ठीक है। तो ऐसे ही इनको याद कर लीजिएगा, जितने बता रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में हर साल आते हैं ये, ठीक है ना। तो यहाँ पर लक्ष्य, लक्ष्य का हो जाएगा उद्देश्य या निशाना, ठीक है। फिर आपका नंबर नाइन नीरज, इसका हो जाएगा जलज कमल, ठीक है। खल का होता है दुष्ट, खल शब्द आप जानते हैं ना, कोई व्यक्ति बहुत दुष्ट होता है उसको खल बोलते हैं, ठीक है ना। तो दुष्ट, दुर्जन, अधम, ठीक है ना, या आप लोग पापी भी लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर है कुल, कुल का मतलब होता है एक वंश के लिए शब्द इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। कुल मतलब वंश या समस्त, समस्त मतलब जितने भी संख्या होगी उसको बोलते हैं ना कुल, कुल संख्या, समस्त, पूरा पूरा, है ना, तो ये होगा। इसके बाद है मित्र, मित्र का होता है दोस्त, सखा, सहयोगी, इस प्रकार से इसको आपको कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पर देख सक-, देखिए आपका आता है शब्दों में सूक्ष्म अंतर। शब्दों में सूक्ष्म अंतर क्या होता है इसको भी कर लेते हैं, हर एक टॉपिक को हम लोग करेंगे, ठीक है ना। बस आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। आज की ये वीडियो आपका हिंदी में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी। चलिए इसके बाद देखिए आपका आता है हिंदी व्याकरण में शब्दों में सूक्ष्म अंतर। शब्दों में सूक्ष्म अंतर क्या होता है, जैसे आपके सामने वर्ड रहेगा अविराम और अभिराम, तो इनका मतलब क्या होता है समझिएगा। अविराम का मतलब होता है अविराम मतलब बिना रोके, ठीक है ना, तो बिना रोके, और अभिराम का होता है सुंदर, तो बिना रोके और सुंदर, यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आप लोग सही कर देंगे। ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आता है, ठीक है ना, तो इसको आप सही करके वहां पर चले आएंगे, जो भी आपका सही, जैसे यहाँ पर आपका फर्स्ट का सेकंड विकल्प सही, तो आप इस प्रकार से लिख देंगे। कॉपी लिखने का तरीका जल्द ही वीडियो आने वाली है आपको, ठीक है ना, तो तुरंत, तुरंत मिलेगा, टेंशन नहीं लेना। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने है बात वात। बात वात का मतलब क्या है समझिए। बात का मतलब होता है बातें, और वात मतलब आप जानते हैं वायु या हवा के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पर बातें और हवा, ये वाला आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें।
नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं अंश अंश, तो अंश का मतलब क्या हो जाएगा? कंधा, और इस अंश का मतलब हो जाता है हिस्सा, ठीक है ना। दोनों में साथ साथ का अंतर है, तो ध्यान दीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद यहाँ पर है अंबुज अंबुद, ठीक है ना। तो अंबुज का मतलब होता है यहाँ पर कमल और अंबुज का मतलब होता है बादल, ठीक है। इसके बाद है द्रव और द्रव्य, तो द्रव का मतलब तरल पदार्थ, जानते हैं ना, जैसे पानी हो गया, तेल हो गया, ठीक है, तो ये द्रव होता है। और द्रव्य की बात करें तो धन के लिए बोला जाता है, किसे? धन के लिए, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा तरल पदार्थ और धन। इसके बाद देखिए नंबर सिक्स यहाँ पर अनल और अनिल, तो भैया अनल होता है अग्नि और अनिल होता है वायु, तो अग्नि और वायु आपका यहाँ पर इस प्रकार से राइट आंसर होगा इसका। इसके बाद यहाँ पर है आपके पास ग्रह और गृह, तो ग्रह और गृह के यहाँ पर देखिए इसमें क्या फर्क है, ये इसे बोलते हैं गृह, ठीक है ना, जी आर आई, और ये आपका जी आर ए हो जाएगा, है ना। तो गृह और ग्रह, तो इसका होता है यहाँ पर घर और ग्रह का होता है नक्षत्र, ठीक है ना। चलिए इसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट यहाँ पर आपके सामने है भवन और भुवन, तो भवन का मतलब होता है घर, ठीक है ना, और भुवन मतलब संसार, तो घर और संसार इसका हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है शुद्ध और सूत, इसमें देखिए यहाँ पर छोटा उ बड़ा उ की जो मात्राएं हैं उनका फर्क है। तो सुत का मतलब होता है पुत्र और सूत मतलब सारथी, तो पुत्र और सारथी हो जाएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इसके बाद है आमरण और आभरण, ठीक है ना। तो ये आभरण है और ये आमरण है। तो आभरण का मतलब होता है आभूषण और आमरण का मतलब होता है मृत्यु पर्यंत, आमरण है ना, तो मृत्यु पर्यंत, तो इसका हो जाएगा आभूषण और मृत्यु पर्यंत। नेक्स्ट यहाँ पर है प्रणय और परिणय, तो प्रणय मतलब होता है प्रेम और परिणय होता है विवाह। आपने जैसे देखा होगा शादियों में लिखा जाता है ना परिणय, तो ये आपका होता है विवाह के लिए, ठीक है ना। इसके बाद देखिए सर और सर, यहाँ पर देखिए सा का अंतर है दोनों में, तो सर और सर में यहाँ पर हो जाएगा बाण और तालाब, ठीक है ना, बाण और तालाब। नेक्स्ट यहाँ पर इनको समझ लीजिए, सर का मतलब यहाँ पर सिटी वाला सर, तो यहाँ पर बाण हो जाएगा, और ये आपका सा है जो तो तालाब के लिए होता है, ठीक है। चलिए अंश और अंश, तो अंश मैंने देखिए आपको बताया था कि भाग होता है और ये अंश आपका कंधा होता है, तो भाग और कंधा इस प्रकार से इसको आप लोग लिख देंगे, ठीक है। तो ये होते हैं क्या शब्दों में सूक्ष्म अंतर। तो चलिए इसके बाद अब आपका यहाँ पर टॉपिक आता है मुहावरे और लोकोक्तियां भी देखिए बोर्ड एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है ना। तो लोकोक्तियां मुहावरे देखिए इनको कौन कौन से आपको तैयार करने हैं। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि आप जितना चीज़ें बता रहा हूं इसको कर लीजिए, हिंदी बहुत ही इजी है, हिंदी में आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, ठीक है ना। और आपका हंड्रेड परसेंट आपका देखिए पंचानवे प्लस स्कोर मैं हिंदी में कराऊंगा अगर आप लोग जो चीज़ें बता रहा हूँ इस इनको अगर कर लेते हैं। और हिंदी में ही क्या यार, हर एक सब्जेक्ट में आपको ऐसी ऐसी चीज़ें मैं अभी तक प्रोवाइड करा चुका हूँ और अभी मैं आपको आगे जो है देने वाला हूँ, जो कि आपके लिए बिल्कुल एकदम रामबाण साबित हो गया। हम लोग सटीक तरीके से अब वही क्वेश्चन करेंगे जो बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और रिपीट होते हैं, ठीक है। चलिए तो देखिए लोकोक्तियां यहाँ पर आपके सामने है उल्लू आ, अपना उल्लू सीधा करना, तो यहाँ पर होता है इसका स्वार्थ सिद्ध करना। अब अपना उल्लू सीधा करना, आप इसको देखिए वाक्य प्रयोग तो कर सकते हैं ना, जैसे आप कर देंगे कि आपका कोई मित्र है, उसका कोई नाम है मान लीजिए, तो आप यहाँ पर लिख देंगे कि सुरेश या महेश अपना उल्लू सीधा करने के चक्कर में रहता है या अपना काम बनाने के चक्कर में रहता है, अपना स्वार्थ सिद्ध करता है। तो भैया आप लोग वाक्य प्रयोग तो कर ही लेंगे, बहुत ही जी होता है। जैसे दूसरा यहाँ पर है अपने पैरों पर खड़े होना, मतलब इसका होता है कि स्वावलंबी होना। कोई व्यक्ति है और वो पढ़ लिख कर आप अच्छी जॉब पा गया, ठीक है, तो वो क्या कर सकता है, अपनी लाइफ को अब आराम से जी सकता है। मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि वो एक स्वावलंबी व्यक्ति हो गया, अपना खुद का जो है अपने अनुसार चलने लगा, ना ही अब जैसे दूसरे पर डिपेंड नहीं है। तो ये आप लोग बोल सकते हैं स्वावलंबी होना, है ना। नेक्स्ट देखिए, अंधे की लकड़ी होना, मतलब एकमात्र सहारा होना। इसके बाद है ईद का चांद होना, बहुत दिन बाद दिखाई देना। ऊंट के मुंह में जीरा, मतलब अत्यधिक को कम मिलना। गागर में सागर भरना, मतलब थोड़े में बहुत अधिक। घी के दिए जलाना, कब घी के दिए जलते हैं? जब लोग बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं, ठीक है, वरना तेल से ही काम चला लिए जाते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपके सामने घोड़े बेचकर सोना, मतलब यहाँ पर गहरी नींद सोना, ठीक है ना। अब इसके बाद देखिए आधा तीतर आधा बटेर, मतलब बेमेल मिश्रण। पगड़ी उछालना मतलब अपमान करना। इसके बाद यहाँ पर है ऊंची दुकान फीके पकवान, मतलब भैया बाहरी दिखावा। अब आपने एक बात यहाँ पर सोची होगी, जैसे आप लोग जाते हैं आ, कहीं पर पढ़ाई के लिए, ठीक है, और आप सुनते हैं कि भैया इस कॉलेज में बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ है, बहुत ज़्यादा पढ़ाई होती है, अच्छे अच्छे टीचर हैं, सब ऐसा दुनिया की बात है, ठीक है, और बहुत अच्छे लड़के वहाँ से निकलते हैं, टॉपर होते हैं, ये वो दुनिया। लेकिन जब आप वहाँ पर एडमिशन लेते हैं और जाते हैं तो भैया पता चलता है कि वहाँ तो सब बाहरी दिखावा है, है ना। तो ऐसी चीज़ें होती हैं, क्या ऊंची दुकान फीके पकवान, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा केवल बाहरी दिखावा। इसके बाद है हवा से बातें करना, मतलब बहुत वेग से चलना, ठीक है ना। इसके बाद है मुंह फुलाना, भैया मुंह कब फुलाया जाता है? जब कोई गुस्सा होता है, तो असंतुष्ट होना यहाँ पर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर है आंखों में धूल झोंकना, मतलब धोखा देना, ठीक है, और आंखें दिखाना मतलब क्रोध प्रकट करना, ठीक है। तो इस प्रकार के ये मुहावरे हैं जिनको आपको बिल्कुल तैयार कर लेना है my dear. अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। तो यहाँ पर अब आपका देखिए आता है एक छोटा सा टॉपिक जो कि है वाक्यों में त्रुटि मार्जन। देखिए वाक्यों में त्रुटि मार्जन का मतलब क्या है, इसमें छोटी बहुत गलतियां होंगी जो कि आप कह देंगे तो आपके घर के छोटे छोटे बच्चे भी सही कर देंगे। कैसे कर देंगे, देखिए यहाँ पर आप लोग, यहाँ पर है कि मेरे को विद्यालय जाना है, बताइए यहाँ पर मेरे को मतलब मुझे, यहाँ पर इतनी गलती है तो भैया करके चले आना घर। आप देखिए नेक्स्ट यहाँ पर है यह संतरे मीठे हैं, तो भैया यहाँ पर इसको क्या कर देना है, ये संतरे मीठे हैं। छोटी छोटी गलतियां हैं, इनको पकड़ के आप लोग और वहाँ पर रख देना तोड़ मोड़ के। चलिए अगला देखिए, क्या आप भोजन कर लिए, तो भैया क्या आपने भोजन कर लिया, आप मतलब आपने, बस थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंजेस है। जैसे यहाँ पर है पक्षी पेड़ में बैठी है, भैया पक्षी पेड़ में तो बैठता है लेकिन पेड़ पर बैठता है, ठीक है। इस प्रकार से देखिए बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन आते हैं, इनको आप कर लेंगे। अब यहाँ पर इसके जो है इससे ज़्यादा यहाँ पर हार्ड क्वेश्चन नहीं आने वाला, वाक्य में त्रुटि मार्जन आप आसानी से कर लेंगे, बहुत ईजी है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर एक चीज़ मैं बताता हूँ जो कि संस्कृत का है, और संस्कृत में gadyansh padyansh पर काफ़ी ज़्यादा आपको टेंशन हो रही है, ठीक है। तो अब देखिए इसमें आप लोग ध्यान दीजिएगा कौन कौन से gadyansh और padyansh आपको पढ़ना है। तो अब आपका पहला टॉपिक क्या है, gadyansh. आपको पता है बोर्ड एग्जाम में इसका मिलता है आपको पूरा सात नंबर, कितना मिलता है, सात नंबर, ठीक है ना, संस्कृत gadyansh का। इसी प्रकार से padyansh को भी अभी देखेंगे। तो चलिए यहाँ पर कौन सा पहले देखिए आपको तैयार करना है, आपके सामने दिया गया, इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, इसको पूरा आपको पढ़ लेना है और अच्छे से तैयार करना है। यहाँ पर इसको पढ़ते हैं पहले और मैं बताता हूँ कैसे इसको करना है। देखिए यहाँ पर दिया गया है धन्य एवं भारत देशा यत्र समूलसति जनमानस पावनी भव भावोद्भाविनी शब्द संदोष प्रसवनी सुरभारती विद्यामानुष, यहाँ पर आपका पूर्ण विराम है, ठीक है ना। विद्यमानेषु निखिलेष्वपि वांग्मयेषु अस्या वांग्मयं सर्वे सर्वश्रेष्ठं सुसंपन्न च वर्तते। इयमेव भारत भाषा संस्कृत नामना नामनापि लोके प्रथिता अस्ति। अस्माकं रामायण महाभारत वैदिक ऐतिहासिक ग्रंथा चत्वारो वेदाः सर्वा उपनिषदः अष्टादश पुराणानि। यानी कि इसका मतलब क्या है, देखिए पहली बात तो संदर्भ कैसे लेंगे, संदर्भ देख लीजिए। देखिए इसका संदर्भ हो जाएगा प्रस्तुत गद्यावतरण, जो आपका गद्यावतरण है ये कहां से लिया गया है, तो लिख देंगे प्रस्तुत गद्यावतरण हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका। आपको पता है ना हिंदी के अंतर्गत ही एक छोटा सा पार्ट है संस्कृत का, ठीक है ना। तो संस्कृत दिग्दर्शिका के संस्कृत भाषा महत्तम पाठ से अवतरित है या लिया गया है, ये दो नंबर इसका मिलेगा। दो नंबर जब आप इसको कर देंगे तो आपको एग्जामिनर दे देंगे एकदम चुटकियों में। फिर बात आती है हिंदी अनुवाद की। हिंदी अनुवाद देखिए यहाँ पर समझ लीजिए, यहाँ पर है कि धन्य अयम भारत देशा, धन्य है यह भारत देश, यत्र मतलब जहां, समूल सती जनमानस पावनी भव भावोद्भावनी, धन्य है यह भारत देश जहां पर जनमानस को एकदम पवित्र करने वाली समूल सती जनमानस मतलब कि यहाँ जनमानस को पूरे समुदाय को पवित्र करने वाले श्रेष्ठ भावों को प्रकट करने वाले शब्दों और समूह को जन्म देने वाली संस्कृत भाषा क्या है, विद्यमान है। विद्यमानेषु निखिलेष्वपि वांग्मयेषु अस्या। अब देखिए यहाँ पर है अस्या वांग्मयम सर्वश्रेष्ठम शुभ संपन्ने च वर्तते। अब इसके बाद यहाँ पर है कि समस्त वर्तमान की बात करें, वर्तमान साहित्य में जितने भी साहित्य हैं इस टाइम पर सबसे सुसंपन्न और सबसे श्रेष्ठ क्या है भैया, संस्कृत है, ठीक है, ये बताया जाता है।
यहाँ पर है कि इसके बाद इयमेव भाषा, यही भाषा, इसका इयमेव का मतलब होता है यही, ठीक है, भाषा मतलब भाषा, तो यही भाषा संस्कृत नाम नापी, मतलब यही भाषा संस्कृत नाम से भी संसार में प्रचलित है। यहाँ पर है ना, नाम नापी लोके प्रथिता अस्ति, यही भाषा संस्कृत नाम से लोके मतलब संसार में, प्रथिता मतलब प्रचलित है, ठीक है ना, या प्रसिद्ध है बोल सकते हैं। इस प्रकार से आपको अपनी भाषा में लिखना है इसको, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है अस्माकम रामायणम। अस्माकम मतलब होता है हमारा, ठीक है, या हमारी, है ना। तो हमारी रामायण में महाभारत वैदिक ऐतिहासिक ग्रंथ था। महाभारत, अब बात करें तो महाभारत आदि ऐतिहासिक ग्रंथों में, जैसे कि रामायण हो गया, महाभारत आदि ऐतिहासिक ग्रंथों में चारों वेद हो गए, ठीक है ना। तो चारों वेदों में, समस्त उपनिषदों में, यानी कि कहा गया ना सर्वा उपनिषदा अष्टादश पुराणानि, समस्त उपनिषदों में और अठारह पुराणों में, अष्टादश पुराणानि का मतलब अठारह पुराणों में भी ये क्या है, एक बहुत ही मतलब प्यारी भाषा है और सभी में आपको संस्कृत देखने को जरूर मिलेगी। ऐसा हो नहीं सकता कि संस्कृत ना आए, ठीक है। तो हमारी बहुत ही प्यारी भाषा है संस्कृत और काफ़ी प्राचीन भाषा है संस्कृत, ठीक है ना। तो इसको आपको कर लेना बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। इसके बाद देखिए श्लोक आता है, श्लोक यहाँ पर इसी प्रकार से जो आपका सात नंबर इसका मिलता है और सात नंबर आपका मिलता है संस्कृत के महत्वपूर्ण श्लोक में जो जिसको आप एक करते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर पहले हम लोग करते हैं एक महत्वपूर्ण श्लोक, देख सकते हैं दिया गया है निंदंति नीति निपुणा यदि वा स्तुवन्तु लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम अद्यैव वा मरण मरणमस्तु युगा युगांतरे वा न्यायात पथा प्रविचलन्ति पदम न धीरा। इसका देखिए संदर्भ देख लीजिए, संदर्भ कैसे लिखना है। प्रस्तुत श्लोक संस्कृत दिग्दर्शिका के सुभाषित रत्नानि शीर्षक पाठ से अवतरित है, ये तो हमने बता दिया। अब देखिए इसका आप लोग हिंदी अनुवाद कैसे करेंगे। कहा गया है इसमें कि निंदंतु नीति निपुणा यदि वा स्तवंतु लक्ष्मी समावेशतु गच्छतु वा यथेष्टम, यानी कि निंदंतु नीति निपुण, जो नीति में निपुण लोग होते हैं उनकी निंदा करें या स्तुति करें, या आ, कह रहा है कि लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु, लक्ष्मी आए या गच्छतु मतलब जाए अपनी इच्छा के अनुसार, यथेष्टम मतलब अपनी इच्छा के अनुसार, लक्ष्मी अपनी इच्छा के अनुसार आए या अपनी इच्छा के अनुसार चली जाए। अद्यैव वा मरणमस्तु यानी कि चाहे आज ही मृत्यु हो जाए, युगांतरे वा या तो युगों के बाद मृत्यु हो, ठीक है, समझिएगा। न्यायात पदा प्रविचलंति पदम न धीरा, लेकिन वो भैया न्याय के पद कभी भी उनके न्याय से अलग नहीं होते। वो धैर्यशाली पुरुष अपने न्याय के पद से कभी भी इधर उधर विचलित नहीं होते। जिस पद पर चलते हैं, पथ पर चलते हैं, वो हमेशा सत्य का ही साथ देते हैं। चाहे लक्ष्मी आए, चाहे इच्छा अनुसार चली जाए, चाहे आज ही मृत्यु हो जाए या युगों के बाद मृत्यु हो, उन पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये होता है आपका, देख सकते हैं संस्कृत श्लोक। अब इसको ऐसे ही सॉल्व करके आना है, ठीक है। अब पांच श्लोक देख लीजिए कौन कौन से आपके लिए इस बार इंपॉर्टेंट है, इनको जरूर पढ़ लेना आपको, ठीक है ना।
काव्यशास्त्र विनोदन कालो गच्छति धीमताम व्यसनेन चा मूर्खणाम निद्रा कलहेन वा जल बिंदु निपातेन, ये पहला है, ठीक है ना। इसके बाद दूसरा पढ़ लीजिए, जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूरेते घटा साहे सह है तो सर्व विद्यानाम धर्मस्य चा धनस्य चा, ये दूसरा हो गया। इसके बाद तीसरा उदित सविता तम्रेस्ताम्र एवास्तमेत चा संपत्ति चा विपत्ति चा महात्म्य एक रूपताम। इसके बाद नंबर फोर है विद्या विवाद है धनम मदाय शक्ति परेशान परिपीड़नाय खल साधु विपरीत मेता ज्ञानाय दाना चा रक्षणाय, ये नंबर फोर है। और नंबर फाइव आपको कर लेना है वज्रादपि कठोराणि मृदूनि कुसुमादपि लोकोत्तराणाम चेतासी कोनो विज्ञातुम महरति। ये पांच श्लोक अगर आप पढ़ लेते हैं तो भैया कोई भी, चाहे कोई भी एक पेपर बना के दे दे आपको, है ना, यूपी बोर्ड का कोई भी पेपर का सेट आपको मिल जाएगा, आप उसको एकदम धुआं धुआं करके आएंगे, ये मेरी गारंटी है। बस जो चीजें बता रहा हूं आपको एकदम विश्वास जताना है इस चैनल पर, ठीक है ना। जो चीजें बताऊंगा आपको देख लेना है, पेपर में हंड्रेड परसेंट मिलेंगी। बस आपको क्या करना है, मुझे टाइम देना है और सपोर्ट करना है। चलिए, तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें संस्कृत की क्लियर हो गई। अब आपको यहाँ पर मैं बता देता हूँ jivan Parichay. देखिए jivan Parichay भी काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको यहाँ पर सिर्फ दो jivan Parichay आपको कवियों में, लेखकों में पढ़ने हैं और दो jivan Parichay आप पढ़ लीजिए कवियों के, ठीक है। दोनों को आपको यहाँ पर बताता हूँ। देखिए पहला आपका jivan Parichay है डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल जी का, काफी इंपॉर्टेंट है, पहला चैप्टर है, आप इसको पढ़ के जाइए, एकदम पढ़ के ही जाइए। चलिए लिखेंगे कैसे वो जानिए। देखिए यहाँ पर लिखेंगे डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का जन्म सन 1907 ईस्वी मेरठ जिले के खेड़ा नामक ग्राम में हुआ था। कहां पर हुआ था? तो मेरठ जिले के खेड़ा नामक ग्राम में, ठीक है ना। इनके माता पिता लखनऊ में रहते थे, ठीक है ना, लखनऊ में रहते थे, इसलिए इनका बचपन भी लखनऊ में ही व्यतीत हुआ। लखनऊ विश्वविद्यालय से इन्होंने एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की और यहीं से इन्होंने पीएचडी भी या डीएलएड की उपाधि भी प्राप्त की। ये बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के पुरातत्व एवं प्राचीन इतिहास विभाग के अध्यक्ष एवं आचार्य रहे। हिंदी जगत के जाने माने लेखक डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल की मृत्यु सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हो गई थी, ठीक है ना। तो ये इनका एक पूरा परिचय है, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो ये इनका एक परिचय। अब इसके बाद देखिए साहित्यिक परिचय। साहित्यिक परिचय में अगर बात करें तो आप लिखेंगे यहाँ पर डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल ने अपना जीवन साहित्य के क्षेत्र में व्यतीत किया। साहित्यिक परिचय बहुत इंपॉर्टेंट होता है 12th में, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल ने अपना जीवन साहित्य के क्षेत्र में व्यतीत किया और इनके हृदय में साहित्य सेवा के प्रति अनमोल विचार थे। इन्होंने मुख्य रूप से पुरातत्व को अपना विषय बनाया और अपनी रचनाओं में संस्कृति और प्राचीन इतिहास का रूप प्रस्तुत किया। तो ये साहित्यिक परिचय है। रचनाओं की बात करें तो इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं, देखिए यहाँ पर रचनाओं भी आपकी मैं बता देता हूँ कौन कौन सी लिखनी है कैसे।
तो इनकी प्रमुख रचना है निबंध संग्रह में आप देखेंगे पृथ्वी पुत्र माता भूमि कल्प वृक्ष भारत की एकता कला और संस्कृति, ये हो जाएगा। शोषण की बात कर, शोध की बात करें सॉरी, तो पाणीकालीन भारत हो गया। संपादन में जायसी पद्मावत की संजीवनी व्याख्या, ये आपकी इस प्रकार से हो जाएंगी। तो ये आपका पहला आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट jivan Parichay है। इसके बाद दूसरा jivan Parichay आपको यहाँ पर लेखक में तैयार करना है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। सिर्फ और सिर्फ ये दो jivan Parichay पढ़ के जाइएगा आप लोग, ठीक है ना। तो चलिए इसको भी जानते हैं कैसे लिखना है आपको। तो यहाँ पर लिखेंगे कि डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म बलिया जिले के दुबे का छपरा नामक ग्राम में हुआ था। और कब हुआ था भैया? सन 1907 ईस्वी में, है ना। अब यहाँ पर देखिए इनके पिता का नाम श्री अनमोल द्विवेदी था। पारिवारिक परंपरा के अनुसार इन्होंने प्रारंभ में संस्कृत का अध्ययन किया और इन्होंने काशी विश्वविद्यालय यानी कि जो आप बोलते हैं बीएचयू है ना, काशी हिंदू विश्वविद्यालय से ज्योतिषाचार्य की परीक्षा उत्तीर्ण की और लखनऊ विश्वविद्यालय से इनको डीएलएड की उपाधि प्राप्त की। जबकि यहाँ पर आप बात करें उन्नीस सौ सत्तावन में इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है ना। और उन्नीस मई सन उन्नीस सौ उन्यासी को रोग से पीड़ित होने के कारण द्विवेदी जी का निधन हो गया। अब बात करें यहाँ पर साहित्यिक परिचय में देखिए तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी साहित्य के निबंधकार, उपन्यासकार, आलोचक एवं संपादक के अतिरिक्त एक कुशल वक्ता एवं एक सफल अध्यापक भी रहे या थे। ये बंगला तथा संस्कृत के प्रख्यात विद्वान भी थे और इनकी रचनाओं में नवीनतम एवं प्राचीनतम समन्वय भी हैं, ठीक है ना। तो ये इनका साहित्यिक परिचय है। रचनाओं की बात करें यहाँ पर आप देखिए रचनाओं में इनके यहाँ पर प्रमुख रचनाएं जैसे कि यहाँ पर लिखेंगे निबंध संग्रह को अलग लिखेंगे तो अशोक के फूल हो गए, आलोक पर्व हो गया। और आलोचना की बात करें तो सूरदास कबीरदास साहित्य सहचर हो गया। और उपन्यासों की बात करें तो बाणभट्ट की आत्मकथा इनका प्रमुख उपन्यास है, पुनर्नवा भी इनका उपन्यास है। तो ये आपको देना है इस प्रकार से दोनों के jivan Parichay, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं कवियों की। कवियों में आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट jivan Parichay भैया इस बार Jaishankar Prasad जी का। चलिए कैसे लिखेंगे ध्यान दीजिएगा आप लोग यहाँ पर Jaishankar Prasad जी का jivan Parichay. देखिए अब आप जैसे jivan Parichay लिखते हैं तो कॉपी में आप शॉर्ट में एक ऐसा बॉक्स बना के जरूर लिख दीजिएगा, ठीक है ना। मतलब शॉर्ट में इनका जन्म हो गया, जन्म स्थान हो गया, इनका पिता का नाम, शिक्षा हो गई, मृत्यु, इसको शॉर्ट में बॉक्स बना के कॉपी पर लिख दीजिएगा, ताकि जब एग्जामिनर कॉपी चेक करेंगे आपकी तो वो पहले ही देख लेंगे कि हाँ इतना चीज़ें सही हैं, तो वो आपका jivan Parichay एकदम सही कर देंगे डायरेक्ट, ठीक है ना। और लिखना आपको ऐसे ही है पूरा थ्योरी, ठीक है। चलिए jivan Parichay में देखिए कैसे लिखना है आपको। यहाँ पर लिखेंगे कि Jaishankar Prasad का जन्म सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी के एक प्रतिष्ठित वैश्य परिवार में हुआ था और इनके पिता का नाम देवी प्रसाद तथा माता का नाम मुन्नी देवी था। ये तंबाकू के एक प्रसिद्ध व्यापारी थे इनके पिता, ठीक है ना।
बचपन में ही पिता की मृत्यु हो जाने से इनकी प्रारंभिक शिक्षा घर पर हुई और घर पर ही इन्होंने पढ़ने का प्रबंध किया और अध्ययन में जुट गए, ठीक है ना। घर पर ही आपने मतलब Jaishankar Prasad जी ने संस्कृत और हिंदी का अध्य-, अच्छा अध्ययन प्राप्त कर लिया था। प्रसाद जी का सारा जीवन संघर्षों में बीता और कठोर परिश्रम और संघर्ष के कारण वे राज्य अक्षमा के शिकार हो गए और 14 नवंबर सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में केवल 48 वर्ष की अल्पायु में वो परलोकवासी हो गए थे, ठीक है ना। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको इनका लिखना है साहित्यिक परिचय। साहित्य में इनका योगदान भी आपको बताना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है ना, क्योंकि ट्वेल्थ की बात करें तो भैया नंबर पूरे तभी मिलेंगे जब इनका साहित्यिक योगदान, साहित्यिक परिचय पूरा अच्छे तरीके से आप लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखना है कि Jaishankar Prasad जी आधुनिक हिंदी साहित्य के गौरवपूर्ण विभूति हैं। ये छायावाद के प्रवर्तक और प्रतिनिधि कवि हैं। प्रसाद जी ने अपने काव्य में मानवीय मूल्यों की प्रतिष्ठा की है। उनके काव्य में हृदय की आकुलता है और यह उनके संपूर्ण काव्य में विभिन्न रूपों में व्याप्त है, ठीक ना। इतना आप लिख देंगे। इसके आगे आप चाहें तो इस दो पंक्तियों को भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर दिया गया है ये सब स्फुलिंग है मेरी इस ज्वालामुखी जलन के, कुछ शेष चिन्ह है केवल मेरे उस महामिलन के, तो इसको लिख सकते हैं। बात करें रचनाओं की, यहाँ पर देखिए रचनाएं कैसे आपको लिखना है। तो इनकी प्रमुख रचना जैसे काव्य में आपका चित्राधार, कानन कुसुम, प्रेम पथिक, लहर झरना, आंसू कामायनी, ये सभी हो गए। नाटक की बात करें राज, राजश्री सॉरी यहाँ पर आपको अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामी, विशाख, ये सभी आप लिख सकते हैं। यानी कि इतना लिखने की जरूरत नहीं है, आप कोई दो लिख दीजिएगा, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप लिख देंगे कहानी जैसे, तो आप चाहें तो लिख सकते हैं, बाकी के आप दो जो है विधान बता देंगे तो उसमें भी आपको पूरे नंबर मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो ये आपकी कहानियाँ हैं, देख सकते हैं आकाशदीप, इंद्रजाल, आंधी, छाया। और बात करें उपन्यास की तो कंकाल और तितली इनका एक अपूर्ण है, ठीक है ना, पूरा नहीं हुआ। और निबंध में काव्य और कला, ये इनके प्रमुख कृतियां हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको आप पूरा लिख के वहां पर आएंगे। अब बात करते हैं दूसरा jivan Parichay कौन सा कर तैयार करना है आपको, ठीक है ना। तो देखिए दूसरा आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट jivan Parichay है मैथिली शरण गुप्त जी का। कैसे लिखेंगे देखिए, राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म सन अठारह सौ छियासी ईस्वी को झांसी जिले के चिरगांव में हुआ था और इनके पिता का नाम सेठ रामचंद्र गुप्त था। इनका निधन सन उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी को हुआ था और इनके पिता रामचंद्र गुप्त जी भी एक अच्छे कवि थे। इनकी प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई थी। बस ये जीवन परिचय है। अब यहाँ से आप आएंगे इनमें साहित्यिक परिचय कैसे लिखेंगे, देखिए साहित्यिक योगदान तो लिखेंगे कि मैथिली शरण गुप्त राष्ट्रीय विशेषताओं से परिपूर्ण रचना करते थे और इनकी रचनाओं में राष्ट्रभक्ति एवं राष्ट्र प्रेम स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, इसलिए इनको सभी कवियों ने राष्ट्रकवि की उपाधि दी थी। साकेत महाकाव्य के लिए इन्हें हिंदी साहित्य सम्मेलन द्वारा मंगला प्रसाद पारितोषिक से सम्मानित किया गया और भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया।
गुप्त जी ने खड़ी बोली के विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया और ये द्विवेदी युग के सबसे लोकप्रिय कवि माने जाते हैं। ये किस युग के कवि हैं तो भैया बता देंगे द्विवेदी युग के, ठीक है ना। अब इन, इनकी बात करें रचनाओं की, तो रचनाओं में देख सकते हैं यहाँ पर आप लिख देंगे कि गुप्त जी ने प्रमुख रचनाएं दो प्रकार से करी हैं, ठीक है ना। पहला इनकी अनुदित हो गई, तो अनुदित रचनाओं में वीरांगना, मेघनाथ वृत्रसंहार ये सभी हो गए। मौलिक रचनाओं में बात करें तो साकेत, भारत भारती, यशोधरा, इस प्रकार से इनकी रचनाएं दो प्रकार से हैं, ठीक है। ये आपको jivan Parichay में इतना चीजें हंड्रेड परसेंट तैयार कर लेना है। अब बात करते हैं यहां पर कहानी। देखिए अगला टॉपिक आपका क्या है, कहानी है। तो कहानी में आपको देखिए क्या क्या तैयार करना है, बहादुर कहानी और punchlite kahani। punchlite आप लोग अदर video में देख सकते हैं, मैंने वीडियो प्रोवाइड करा दिया है। और अगर आप उसको नहीं लिखेंगे तो आप लिखेंगे भैया बहादुर कहानी, क्योंकि दोनों आना है आपका, ये तो फिक्स है, ठीक है ना। तो चलिए बहादुर कहानी का सारांश देखते हैं कैसे लिखना है आपको। लिखेंगे कि अमरकांत जी द्वारा लिखी, ये किसके द्वारा लिखी गई है कहानी, तो भैया अमरकांत, ठीक है ना। तो अमरकांत जी द्वारा लिखी बहादुर कहानी एक मध्यम वर्गीय परिवार के परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार की कहानी है। देखिए जितना बता रहा हूं उतना आपको लिखना है, क्योंकि शब्द सीमा फिर बढ़ जाएगी अगर आप बुक में जाएंगे। बुक में बहुत ज़्यादा लिखिए, क्योंकि आपको शॉर्ट में लिखना है ना, पाँच नंबर तो मिलना है। तो चलिए इसके बाद लिखेंगे बहादुर नेपाल का 12 से 13 वर्षीय एक बालक है जो इस कहानी का नायक है, जो अपनी माता के दुर्व्यवहार से तंग आकर घर से शहर चला जाता है, ठीक है ना। और वहां पर निर्मला के परिवार में नौकर नौकरी करने लगता है, ठीक है ना। वो घर से निकल जाता है बालक, ठीक है, जिसका नाम बहादुर था, यानी बहादुर कहा गया। फिर देखिए यहाँ पर जब वो नौकरी करने लगता है निर्मला के परिवार में या उसके घर में, तो बहादुर निर्मला के घर के सभी काम बहुत अच्छे तरीके से करता है। इस कहानी को आप एकदम याद कर सकते हैं, ठीक है ना, जैसे मैं बता रहा हूँ। और देखिए निर्मला और उसका परिवार पहले तो बहादुर से अच्छा व्यवहार यानी अच्छा बर्ताव कर रहे थे, परंतु कुछ समय बाद वे उसके साथ मार पीट के साथ साथ गाली गलौज भी करने लगे। मार पीट और गाली गालियों के कारण वह बहादुर का मन काम में नहीं लगा और एक दिन निर्मला पुत्र किशोर ने बहादुर को कह दिया सुअर का बच्चा, और जिसके कारण वह और भी ज़्यादा रुष्ट हो गया। तो इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको लिखना है अगला पेज में कि बहादुर इसे सहन नहीं कर सका। जब उसको ऐसा बोला वो, तो वो सहन नहीं कर पाया और फिर अंततः वह अपना सामान छोड़कर चला गया। सारा सामान उन्हीं के घर पर छोड़कर वो निकल लिया। निर्मला के पति शाम को जब दफ्तर से लौटे तो उन्हें पता चला कि बहादुर अपना सारा सामान छोड़कर घर से चला गया, ठीक है ना, चला गया है। फिर देखिए यहाँ पर निर्मला के पति और निर्मला को बहादुर की ईमानदारी पर विश्वास हो गया था। बहादुर की उपयोगिता देखकर किशोर देखकर किशोर और निर्मला घरेलू काम करने से घबराते थे और बहादुर बहुत ज़्यादा पश्चाताप भी करते थे। मतलब वो अपने अंदर सोचते थे कि क्यों ऐसा हमने उसको बोला, ठीक है ना, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा काम करता था उनके घर का।
तो देखिए यहाँ पर हो गया। अब बताना है यहाँ पर कि अब पछताए का हो, परंतु अब पछताए का हो जब चिड़िया चुन गई खेत, मतलब जब वो निकल चुका है, चला गया, तो अब पछताने से क्या करना, आ, क्या मतलब पश्चाताप करने से, ठीक ना। तो यहाँ पर लिख देंगे बहादुर में सहनशीलता और एवं स्वाभिमान की भावना कूट कूट कर भरी थी, स्वाभिमानी बहुत ज़्यादा था और उसके इसी चरित्र के कारण यह कहानी सभी को लोकप्रिय है, सभी को कहें तो प्रिय है, ठीक है ना, जितने भी पाठक हैं। तो ये आपको लिख देना है इस प्रकार से punchlite kahani या सॉरी बहादुर कहानी का सारांश। और punchlite की भी अगर आप चाहते हैं तो नेक्स्ट video में हम लोग उसको भी सम्मिलित कर लेंगे। वैसे दोनों इंपॉर्टेंट है, आप कोई भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको तैयार करना है एक निबंध जो कि आपके सामने है, महत्वपूर्ण, देख सकते हैं, आतंकवाद की समस्या एवं समाधान। इसको कैसे लिखेंगे काफी ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है ना। चलिए यहां पर पहले इसकी रूपरेखा देखिए, कितनी रूपरेखा तैयार करना है इसमें। प्रस्तावना आतंकवाद के आतंकवाद की है, ठीक है ना। तो आतंकवाद के कारण और उद्देश्य, भारत में आतंकवाद कैसे हो रहा है, आतंकवाद के उपाय, ठीक है ना, अंत के उपाय, इसको कैसे कम किया जा सकता है, इसका अंत कैसे किया जा सकता है, और फिर आपको उपसंहार जो कि हमेशा की तरह निबंध में ये लास्ट हेडिंग होती है। तो चलिए प्रस्तावना की हम लोग शुरुआत करते हैं, कैसे लिखना है प्रस्तावना। यहाँ पर है आपके सामने कि आतंकवाद पूर्णतया अनर्थकारी होते हुए भी अर्थ के अर्थ से भारी कद का है, जिसे क्षेत्रवाद, जातिवाद, मजहबवाद और संप्रदायवाद का बड़ा भाई कहा जा सकता है। तात्पर्य यह है कि इन सभी वादों का विभत्स रूप आतंकवाद है। वस्तुतः आतंकवाद एक ऐसी पशु प्रवृत्ति है जिसकी ना कोई जाति है, ना धर्म है और ना समाज में ना ही कोई इसका राष्ट्र है, ठीक है ना, ना ही कोई समाज, ना ही कोई राष्ट्र है। मतलब कहीं पर भी भैया आतंक फैल सकता है अगर वहां पर भाईचारा नहीं है, ठीक है ना। तो ये आपस में होना चाहिए एक भाईचारा। अब देखिए जिसमें राष्ट्र राष्ट्रद्रोह के प्रति राग और देशभक्ति के प्रति द्वेष भाव मुख्य रूप से रहता है। मतलब अगर आतंकवादी से हम कहें कि भैया तुम देशभक्त बन जाओ तो क्या वो ऐसा करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा, है ना। तो वहां पर देशभक्ति बिल्कुल नहीं होती है ना। अब देखिए ये तो प्रस्तावना हुई। अगली हेडिंग है आतंकवाद के कारण और उद्देश्य। इसका कारण क्या है और इसका उद्देश्य क्या रहता है, देखिए तो यहां पर हो जाएगा कि आतंकवादी व्यक्ति मात्र एक माध्यम होता है, उसके हाथ और हथियार किसी दूसरे के होते हैं। आतंकवादी तो लक्ष्यहीन होता है, उसे दिशा भी दूसरा व्यक्ति ही बताता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रगति की दौड़ में प्रत्येक राष्ट्र एक दूसरे के प्रगति पथ पर पत्थर रखना चाहता है। आतंकवाद भी एक पत्थर ही है जो जाति, धर्म, भाषा तथा क्षेत्र आदि को माध्यम बनाकर प्रगति भी प्रगति के पथ पर गतिरोधक बना हुआ है। या इसको कहें तो ये एक प्रकार से जो है जो हमारे समाज की बोले तो जो प्रगति होती है ना, आतंकवाद के कारण रुक जाती है। अगला है भारत में आतंकवाद।
तो देखिए इसको कैसे लिखना है, समझिएगा। भारत में आतंकवाद कैसे हो रहा है, तो ये आपकी तीसरी हेडिंग है। लिखेंगे भारत में आतंकवाद की आग से सर्वाधिक पीड़ित देश भारत है, ठीक है ना। सबसे ज्यादा पीड़ित देश कौन सा है, भारत है। हालात यहां तक आ पहुंचे हैं कि, कि तेरह दिसंबर 2021 को हमारे संसद पर भी हमला हुआ था और इसमें पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के हाथ होने की पुष्टि की गई। ऐसे ही हमला जम्मू कश्मीर विधानसभा पर भी हो चुका है। हमारे भारत में आतंकवाद का सिर दिनों दिन उठता ही जा रहा है। कश्मीर की स्थिति ऐसी है कि वह अपनी व्यथा कथा को सुना नहीं पा रहा। तो ये भारत में आतंकवाद है, ठीक है ना। अगला देखिए नंबर फोर, आतंकवाद के अंत का उपाय। तो भैया यहाँ पर आपका देखिए नौ नंबर का आता है, आपको पता है निबंध, और ऐसे ही आपको नौ नंबर के लिए पूरा लिखना पड़ेगा। तो आतंकवाद के अंत के लिए हमें युद्ध स्तर पर जूझना पड़ेगा। आज सद्भावना के प्रसार की आवश्यकता है। युवा पीढ़ी जो भटकाव के रास्ते पर है उन्हें विश्वास में लिया जाए और उनमें देशभक्ति की भावना का प्रसार प्रसार किया जाए, ठीक है ना। आतंकवादियों से किसी भी प्रकार का समझौता राष्ट्र के लिए घातक सिद्ध होगा और उन्हें देशद्रोह के आरोप में मृत्युदंड दे दिया जाए। प्रशासन को चुस्त दुरुस्त बनाया जाए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंक को बढ़ावा देने वाले राष्ट्रों के विरुद्ध संघर्ष किया जाए, ठीक है। तो ये होता है भारत में सॉरी आतंकवाद के अंत के उपाय, यानी इस प्रकार से आतंकवाद को रोका जा सकता है। लास्ट हेडिंग है उपसंहार। इसमें क्या क्या लिखना है समझिए। तो यहाँ पर आपको लिखना है कि आतंकवाद और भारत क्रमशः मृत्यु और जीवन जैसे एक दूसरे के सामने खड़े हैं। अंततः या अतः प्रत्येक जनता का उत्तरदायित्व है कि वह इसको समाप्त करने के लिए अंत तक संघर्ष करे। किसी देश में अशांति और आतंक फैलाना उस देश में अस्थिरता की आग फैलाना होता है और इसमें शत्रुओं को तो बल मिलता ही है, जन धन की भी बहुत ज़्यादा हानि होती है। प्रगतिवादी योजनाओं की प्रगति के पांव रुक जाते हैं, प्रशासन का पूरा समय आतंकवाद से निपटने, निपटने में लग जाता है। तो कह सकते हैं कि आतंकवाद एक तरह से कहे तो पूरा का पूरा बहुत बड़ी समस्या है, इससे प्रगति कभी भी नहीं कोई देश कर सकता है ना। तो भारत के जन जन का यह नैतिक कर्तव्य है कि वे आतंकवाद के विरुद्ध आवाज उठाएं। तो ऐसे अगर आप लिखेंगे तो भैया नौ में नौ नंबर ही मिलेगा पूरा पूरा, ठीक है ना। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा। आज के इस video में आपको बस इतना ही बताएंगे। नेक्स्ट video में हम लोग यहाँ पर आवेदन पत्र हो गए और भी जो टॉपिक है gadyansh padyansh के, ठीक है, इसके अलावा objective question, ये सारी टॉपिक हम लोग नेक्स्ट video में कवर करेंगे, ठीक है ना। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और अगर आप चाहते हैं ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हर एक सब्जेक्ट में तो चैनल को भी सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना, ताकि वीडियो आने वाली जो वीडियो है वो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।